अरे दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि गोभी खाने से कितने ढेर सारे फायदे होते हैं कि आप सब लोग गोभी तो खाते ही होंगे और गोभी की सब्जी हर घर में खाई जाती है। सर्दी के मौसम में गोभी सबसे प्रिय होती है, लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। जब हम सूखी सब्जी खाने का मूड करते हैं तो हम गोभी की ही सब्जी बनाते हैं, जो कि बहुत अच्छी लगती है। ये फ्राई करके भी बनती है, आप इसको ऐसे भी बना सकते हैं और ये खाने में भी टेस्टी लगती है। लेकिन आज हम आपको कच्ची गोभी खाने के फायदे बताएंगे फ्रेंड्स। कच्ची गोभी आप सलाद के रूप में भी खा सकते हैं। पकी हुई गोभी से ज़्यादा आप कच्ची गोभी में आपको फ़ायदा मिलेंगे। औषधि गुण इसमें बहुत सारे होते हैं। पक्की गोभी से ज़्यादा आपको कच्ची गोभी फ़ायदेमंद लगेगी फ्रेंड्स, क्योंकि ये जब पका के आप खाते हैं तो ये इससे आपको गैस बनने लगती है और आप अगर आप इसको कच्ची यूज़ करेंगे, कच्ची गोभी आप खाएंगे तो आपको गैस वैस बिल्कुल भी नहीं बनेगी। ये बहुत ही ज़्यादा फायदा करेगी आपके शरीर में। आपके शरीर की जो गंदगी होगी, होगी पेट के अंदर की जो भी गंदगी होती है उसको ये साफ करने में बहुत ज़्यादा असरकारक है। गोभी में आयोडीन पर्याप्त मात्रा में होता है, जो शरीर में गंदगी साफ करने का काम करता है। और फ्रेंड्स, गोभी में विटामिन सी होता है जो कि रक्त वाहिनियों को मजबूत बनाता है। लेकिन ये कच्ची गोभी में ही सारे गुण होते हैं। आपको हम कच्ची गोभी के बारे में ही बता रहे हैं। वीडियो शुरू करने से पहले हम आपको बता दें कि आप सभी लोग हैं GYAN Sarita रोचक जानकारी चैनल पर और मैं हूं आपकी दोस्त Anju Rajput. तो चलिए गोभी से होने वाले फायदों के बारे में आप सभी लोग जान लीजिए। कौन सी बीमारी में किस तरह से आप इस कच्ची गोभी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको पेट में अल्सर हो गया है तो इसके लिए आप भोजन करने के बाद तीन बार तीन से छह चम्मच गोभी का रस निकाल लीजिए और चार पांच बार इस कच्ची गोभी के रस का सेवन करें। आप देखेंगे कि आपके पेट का अल्सर पूरी तरह से सही हो जाएगा। ये बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होगा आपके पेट के लिए। अगर आपकी आंखों की रोशनी कमज़ोर है और आप अपने आंखों की रोशनी को तेज करना चाहते हैं तो इसके लिए भी आपको कच्ची गोभी नियमित रूप से प्रयोग में लानी होगी। आपको रोज कच्ची गोभी खानी होगी, इससे आपकी आंखों की कमजोरी दूर होगी और आपकी आंखों की रोशनी भी बढ़ जाएगी। चर्म रोग में भी आप इसका सेवन कर सकते हैं। अगर आपको चर्म रोग है, आपके हाथ पैर में या शरीर के किसी भी अंग पे चर्म रोग हो गया है तो आप इस जो कच्ची गोभी का आप सेवन करिए। इससे आपका खून साफ होगा और आपकी जो चर्म रोग की दिक्कत है वो भी खत्म हो जाएगी। तो ये बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। अगर आप जल गए हैं, कटे हुए स्थान पे भी आप इस गोभी के रस को लगाएंगे या इसके पत्तों का, ये जो पत्ते होते हैं, इसके जो पत्ते छोटे छोटे से आप देख रहे हैं, ये भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है।
जलने कटने पर आप इसके पत्तों का जो पानी होता है, आप इसको ऐसे करके देखेंगे तो इसमें ये देखिए पानी निकलता है। तो आप जब जले या कट जाएं तो उस जगह पे ये पानी निकाल लीजिए, निचोड़ लीजिए और इससे इसको अपने जख्म पे लगाइए, चोट पे लगाइए। आप देखेंगे कि आपको बहुत फायदा दिखाई देगा। इसी के साथ ही हम आपको बता देते हैं कि जोड़ों के दर्द के लिए भी ये बहुत ज़्यादा फायदेमंद है फ्रेंड्स। कच्ची गोभी का रस आप निकाल लीजिए और इसको पीते रहिए। इसको पीते रहने से आपके जोड़ों में दर्द नहीं होगा, आपको कमर का दर्द भी नहीं होगा, एड़ियों में अगर दर्द होता होगा तो वो भी ठीक हो जाएगा। तो ये आपके जोड़ों के दर्द के लिए भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। और इसी के साथ ही आप बवासीर में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको बवासीर है तो आप कच्ची गोभी का सेवन करिए, आपका बवासीर रोग खत्म हो जाएगा। क्षय रोग में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। टीबी के रोग में भी आप कच्ची गोभी को खाइए। अगर आपको खांसी आ रही है और खांसी में खून आ रहा है तो भी आपकी खांसी ठीक हो जाएगी और खून आना भी बंद हो जाएगा। तो ये खांसी के लिए, टीबी रोग के लिए भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। इसी तरह उबली फूल गोभी का रस निकाल लीजिए और टीबी के रोगी को पिलाते रहिए, उसका दिल मजबूत होगा और खून भी बढ़ेगा फ्रेंड्स। इसी तरह आप कैंसर का भी इससे इलाज कर सकते हैं। अगर कैंसर है किसी को तो सुबह सुबह खाली पेट गोभी का सेवन करिए, 100 ग्राम फूल गोभी का रस पिए, आपको बहुत फायदा नजर आएगा। तो ये रही हमारी phool gobhi ke fayde का वीडियो। अगर आपको पसंद आया हो तो आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताना, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना फ्रेंड्स। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।